बोर्ट एक्जाम पर आया है एक बार फिर से करोना का साया और इस बार भी टल सकती है कक्षा दस्वी और बार्वी की बोर्ट पर इक्षा हैं अगर आप भी कक्छा दस्वी या बारवी के चातर हो और बोट पर इक्छा 2022 की तयारी कर रहे हो तो आज की इस वीडियो में अंत तक बने रहना और आज की कोई सी भी जानकारी को मिसमत करना क्योंकि आज की वीडियो आपके लिए important वीडियो होने वाली है दोस्तों आपको बता दे कि करोना वारेस की बढ़ती लहर को देखते हुए राज्यो के स्कूलों को 31 जनवरी 2022 तक के लिए बंद कर दिया गया है और कक्षा दस्वी और बारवी के बोर्ड एक्जाम फरवरी से स्टार्ट होंगे भी या फिर नहीं इस पर अभी तक कोई फैसला होते वे नजर नहीं आ रहा है और स्कूल और सिक्षा विवाक को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि ये सभी वेट एंड वाच की स्थिति को अपनाए हुए है और मीडिया रिपोर्ट्स में लगातार ये बताया जा रहा है कि एक्जाम को लेकर अभी कोई भी डिफरेंट प्लान तयार नहीं किया गया है और साथ ही मीडिया रिपोर्ट्स का ये भी कहना है कि अगर 31 जनवरी तक करोना पीक पर नहीं आया तो बोर्ट एक्जाम की तारीखों को बढ़ाया जा सकता है और साथ ही आपको बता दे कि रिसर्च रिपोर्ट के अनुसार ये बताया जा रहा है कि फरवरी में ही करोना वाइरस पीक पर आ सकता है और क्यूंकि करोना वाइरस का नया विरेंग टोमी करोन भी अब देस में काफी तेजी से फैलने लगा है तो अब अगर बोट कोई भी फैसला लेती है तो वो इस्तिती को ध्यान में रखकर ही लेगी और चांसिस है कि इस बार भी बोट पर इक्षय 2022 टल सकती है सब कुछ इस्तिती पर निर्वर करता है अभी तक बोट की तरफ से इस पर कोई भी ओफिसल नोटिस जारी नहीं हुआ लेकिन जैसे ही बोट की तरफ से कोई भी ओफिसल नोटिस बोट पर इक्षय 2022 को लेकर आएगा तो हम आपको बता देंगे सबसे पहले इसलिए अगर भी तक आपने इस वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए